जैसे जैसे भारत इकोनॉमिकली प्रोग्रेस करेगा, पांचवा नंबर बन गया है देश का जीडीपी में। जैसे जैसे वो अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी करेगा, यूक्रेन रशिया के अंदर वो अपने दिमाग और अपने देश के लिए करेगा। जैसे जैसे वो एनर्जी सिक्योरिटी, तेल, यूरोप में बत्ती गुल हो रही है, भारत ने तेल की जितना भी प्रेशर आया इंडिपेंडेंट पॉलिसी रखी। जैसे जैसे आप डिफेंस में सिर्फ इंपोर्ट की जगह मेक इन इंडिया करेंगे, वैसे वैसे आपकी चुनौतियां बढ़ेंगी, क्योंकि बहुत सारी शक्तियां जो आपको पावरफुल नहीं चाहती, जिनको आपत्ति है इंडिया से, जिनको आपत्ति है हमारे वे ऑफ लाइफ से, धर्म से, जिनको आपत्ति है किसी भी स्ट्रॉन्ग देश से, वो सब जुड़ जाती है और एक बहुत भयानक, एक बहुत भयानक और डेंजरस कॉम्बिनेशन ऑफ फोर्सेस बना है भारत के खिलाफ। आपको दो चार के बारे में बताऊंगा, तीन चार के बारे में बताऊंगा और बताऊंगा कैसे उससे जूझना पड़ रहा है हमें। आज संडे है, टाइम है, तो थोड़ा विस्तार में बोलूंगा और आप भी जरूर जुड़ के इसको शेयर कीजिएगा, क्योंकि जो चार बड़े पैमाने होते हैं किसी भी देश के, economy, finance, foreign affairs, home ministry, घर के अंदर के खतरे और डिफेंस मिनिस्ट्री, ये चार ही बेसिकली आपके देश को चलाने के लिए मंत्रालय है। उसके बाद तो इसका सबसेट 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 है, इसके छोटे छोटे भाग हैं। ये चार हो तो आप पूरा देश चला सकते हैं, है ना। उसके बाद तो because देश इतने बड़े होते हैं, आपको बहुत मंत्रालय चाहिए होते हैं। अब चारों के अंदर एक Threat शुरू हो गया यूएस के अंदर से, जो एंटी इंडिया फोर्सेस है, जिसमें इंडियन ओरिजिन के हैं, हाँ जी, इंडियन पेरेंट्स थे या इंडिया में पैदा हुए, पर वो जो जब से Modi Sarkar आई है और उससे पहले भी एक घृणा है उनके अंदर, एक इंफीरियरिटी है उनके अंदर, तो वो हर समय एंटी इंडिया लगे रहते हैं। बहुत कम है पर बहुत प्रभावशाली लोग हैं ये, फैक्चुअली प्रभावशाली है। इंडिया से लेके यूएस से लेके यूरोप तक इनका एक नेटवर्क है। दूसरा जो पाकिस्तान की एक लॉबी है। तीसरा वो लॉबी जिसके अंदर कुछ हिस्से उन देशों के हो सकते हैं जो भारत की ग्रोथ नहीं चाहते हैं, और ऐसे बहुत देश हैं, क्योंकि वो एक इकोनॉमिक कंपटीशन है, पर हमारे लिए तो वो भी Threat है। हमारे बॉर्डर पे चाइना से एक तनाव चल रहा है और बहुत भयंकर तनाव चल रहा है, तो जब ये फोर्सेस जुड़ती हैं तो चाइना का भी एक रोल रहता है, और भी लोगों का रोल रहता है जिनको लगता है हम उनकी साइड नहीं ले रहे। अब ये सारी फोर्सेस मिलके एक आप ऐड देखिए जो Wall Street Journal में है। आपको पता है newyorktimes क्या दिखाते रहता है, आपको पता है washingtonpost क्या दिखाते रहता है। अब Wall Street Journal की ये ऐड देखिए, वांटेड करके फोटो चढ़ा रहे हैं वो, जिसमें फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया है, जिसमें Supreme Court Judges हैं नाम के साथ।
जस्टिस हेमंत गुप्ता। क्यों? क्योंकि हिजाब के अंदर उन्होंने ये कह दिया कि स्कूल यूनिफॉर्म रख सकता है। वांटेड करके Wall Street Journal पे फुल पेज है ये। दोबारा देखिए, उसमें ईडी के ऑफिसर्स हैं। क्यों? संजय कुमार मिश्रा डायरेक्टर, कि वो करप्शन पे एक्शन कर रहे हैं। उसमें वकील हैं, additional solicitor general, solicitor general Tushar Mehta. उसमें आपको प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के जजेस हैं, Supreme Court Judges से लेके ट्रायल कोर्ट जजेस, लॉयर्स, फाइनेंस मिनिस्टर, इनका वांटेड करके लगाया गया और कहा एक्ट है मैग्निट्स्की एक्ट, इसके तहत एक्शन ले। ये एक्ट क्या है ये भी आपको बताऊं। फॉरेन फंडेड एनजीओज इंडिया में क्या कर रहे हैं ये भी आपको बताऊं। भारत सरकार की चुनौती पिछले छह महीनों में इतनी बढ़ गई है ये भी आपको बताऊं। और सॉल्यूशंस जो भारत सरकार बहुत तेजी से इंप्लीमेंट कर रही है ये भी आपको पूरा बताऊं। पहले आप ये फोटो देखिए मीडिया को लेके, नाम पढ़िए टुंकू वरदराजन। ये इस एड से पहले अपना प्लान बताता है। We need to organize a Magnitsky sanction for Indians, Hindutva ideologues. At the very least let none of them ever get a US visa. ये टुंकू वरदराजन कौन है? कौन है? रुकिए। The Wire, the liar, the propaganda website, उसका सिद्धार्थ वरदराजन का ये भाई है। देखिए फोर्सेस कैसे जुड़ती है। एक भाई वायर, दूसरा भाई कहता है हिंदुत्व आइडियोलॉग्स। हिंदुत्व आइडियोलॉग्स तो भाई मैं बोल रहा हूं, मैं भी हो गया, आप बोल रहे हैं आप भी हो गए। आइडियोलॉग क्या होता है? जो किसी विचारधारा को बोले। देखिए the scare tactics, the intimidation tactics. और सिर्फ वीजा की बात नहीं है, जो ये मैग्निट्स्की एक्ट है इसके अंदर आपको बताऊंगा क्या क्या पावर्स है। इंडिविजुअल टारगेटिंग हो रही है Supreme Court Judges की, लॉयर्स की। इंडिविजुअल टारगेटिंग Modi Sarkar की नीतियों की नहीं हो रही, क्योंकि वो जानते हैं सरकार नहीं सुनती है। पर जो सरकार के अंग है या किसी देश के अंग है, इनफैक्ट सरकार के भी अंग नहीं है, देश के अंग है, एक जज के ऊपर प्रेशर डाला जाएगा, सिटिंग जज के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के। एक ऑफिसर जो ईडी में करप्ट को इन्वेस्टिगेट कर रहा है उसके ऊपर प्रेशर डाला जाएगा। एक जो यूट्यूब पे, फेसबुक पे कोई बात कर रहा है आपसे, उसके ऊपर प्रेशर डाला जाएगा आइडियोलॉग बोल के। देखिए आऊंगा इस एक्ट पे, पर दोबारा इसकी शक्ल देख लीजिए। टुंकू वरदराजन, ये जो द वायर का सिद्धार्थ वरदराजन है उसका भाई, आप जानते हैं द वायर वही अरफा क्या करके है, कोई कानून वानून करके जिसके अंदर वो किस तरह का एक प्रोपागेंडा चलाते हैं। मैंने आपको एक ऐड दिखाई थी, ऐड या उनकी अपील दिखाई थी, जहाँ पे 40 लाख पर महीना तो उनको स्मॉल डोनर से चाहिए। जो बड़े कॉर्पोरेट्स की फंडिंग है, जो ट्रस्ट्स की फंडिंग है वो अलग होती है, जो एडवर्टाइजिंग से रेवेन्यू है वो अलग होता है। करोड़ों रुपया का महीने का ऑपरेशन बनाते हैं, करोड़ों रुपया महीने का ऑपरेशन बनाते हैं। Big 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 games are being played. पर वो तो सिर्फ एक अंग है। उसका दूसरा अंग पे आता हूं मैं आपके पास, जो ज्यादा जरूरी है। उसका दूसरा अंग है कि ये मैग्निट्स्की एक्ट है क्या, जिसमें वो डायरेक्ट टारगेटिंग चाह रहे हैं। सुनिए, अगर आप पहली बार ही जुड़ रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पे फॉलो कर लीजिए। ये अहम डिबेट्स टीवी पे नहीं हो पाती है। टीवी पे बैठता हूं मैं, एजेंडा सेट होता है, दो मिनट का हम बोलते हैं, चार मिनट का बोलते हैं, पर ये आपको बातें डेप्थ में समझ नहीं आती हैं। डेप्थ में आज बैठ के समझिए। चार चीजें हुई हैं भारत के अंदर, जो चार बड़े मंत्रालय हैं। डिफेंस में इंडिया बहुत फोकस कर रहा है मेक इन इंडिया कैंपेन पे। ये देखिए, इतना बड़ा देश और हथियार अपने आप ना बनाता। क्या हमारा इकोसिस्टम था? हमारी सैटेलाइट टेक्नोलॉजी वर्ल्ड की चीपेस्ट सैटेलाइट्स हम लॉन्च कर रहे हैं, पर हमारी वेपनरी टेक्नोलॉजी इतनी पीछे, इतनी पीछे। इन शक्तियों ने कभी हमें डिफेंस में सेल्फ सफिशिएंट नहीं होने दिया। ये एक सेपरेट विषय है। आप सोचिए, टेक्नोलॉजी में आजकल तो सारा चिप विप पे चलता है, आजकल तो सारा टेक्नोलॉजी पे चलता है। वो जमाने तो रहे नहीं कि लोहा निकाल के आपको तलवार बनानी है। टेक्नोलॉजी में बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी में इंडियंस सीईओ, बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनी में इंडियन सीईओ। टेक्नोलॉजी में सैटेलाइट लॉन्च में we are the cheapest in the world, और वेपनरी टेक्नोलॉजी में हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं। पचहत्तर साल का ये इतिहास क्यों रहा कि हम सेल्फ सफिशिएंट नहीं? किन लोगों ने हमारे हथियार गिरवी रख दिए थे? और अगर डिफेंस नहीं है, एक बारी पहले भारत सफर कर चुका है, आप सोने की चिड़िया बन जाइए, बट आप डिफेंस पे या देश बटा हो या एक दूसरे से लड़ रहे हो, विदेशी ताकतों को इनवाइट कर रहे हो, तो सोने की चिड़िया को दबोचने के लिए बहुत आ जाते हैं। एनीवेज, डिफेंस पे हमारी पॉलिसी में चेंज आए हैं, धीरे धीरे चेंज वो बढ़ रहे हैं, टाइम लगेगा बट चेंजेस शुरू हो गए हैं। We have to be a completely defence में self sufficient nation, else economic growth sustainable नहीं है। तो पहली बात ये चेंज आया। अब मैं आता हूं दूसरी बात। दूसरी बात इकोनॉमी।
अब आप लाइक करें या नहीं लाइक करें, आप पसंद करें Modi Sarkar को, ना पसंद करें, आंकड़े तो झूठ नहीं बोलते। इंडिया फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हो गई है और हम अभी भी ग्रो कर रहे हैं। बाकी सारे वन परसेंट, हाफ परसेंट पे हैं जो हमारे आमने सामने हैं, डेढ़ परसेंट पे तो सोचते हैं बम्पर ग्रोथ हो गई। हम जो विपक्ष की माने, अपोजिशन की माने तो पाँच परसेंट पे हैं। आप सरकार की माने, आंकड़ों की माने तो सात परसेंट पे हैं। मैं बोलता हूँ मिडवे कर लो, साढ़े पाँच, छः, साढ़े छः, सात, साढ़े सात, जो भी करो, मल्टीपल टाइम्स आप ज्यादा हैं जो आपके आसपास के लोग हैं, मल्टीपल टाइम्स ज्यादा हैं। तो इनएविटेबल है क्योंकि आपकी ट्रैजेक्टरी ऐसे है, इनएविटेबल है कि आप आज पांचवें नंबर पे हैं जीडीपी में, पीपीपी में, परचेजिंग पावर पैरिटी जो एक्चुअली में रियल, रियल जो वो होता है ना बैरोमीटर वो है, उसके अंदर आप थर्ड पे हैं, बट आप जीडीपी में भी बहुत जल्दी थर्ड पे आ जाएंगे। थर्ड पे आने का मतलब समझिए, यूएस, चाइना, इंडिया, तो आप एक अपने में शक्ति, और शक्ति पैसे से ही आती है। मुझे वो मत बोलना मॉरल शक्ति क्या होती है। मॉरल शक्ति सिर्फ शक्तिशाली को ही सूट करती है वर्ल्ड अफेयर्स में, निजी में बात नहीं कर रहा हूं। वर्ल्ड अफेयर्स में पैसा है, शस्त्र है, तभी आप शक्तिशाली हैं, सीधी बात। और आप शक्तिशाली बन रहे हैं, पांचवें नंबर के हो गए हैं, तीसरे नंबर के बनना है, उसके बाद तो फिर चोटी की लड़ाई है। और हमारी जनरेशन में, हम सब जो यहाँ पे यंग हैं, वर्किंग एज में हैं, हमारी जनरेशन में मुझे लगता है आप नंबर वन बनेंगे। बट ये दिशा के साथ साथ आपके राइवल्स बढ़ जाते हैं ऑब्वियसली। कोई कंपनी ग्रो करती है, किसी के स्पेस लेती है, आप एक्सपोर्ट करेंगे तो जो पहले एक्सपोर्ट करते हैं उनका लेंगे, आप डिफेंस अपना बनाएंगे, आप इंपोर्ट नहीं करेंगे तो अपना आप डिफेंस बना रहे हैं, उनका आप नहीं ले रहे, होना ही है। दूसरी बात डिफेंस की थी। अब तीसरी पे आता हूँ, इंटरनल सिक्योरिटी। एक बहुत बड़ा खतरा इंडिया में मानते थे नक्सल, नक्सल हमले, रेड कॉरिडोर, माओइस्ट हमले। इसमें आप देखिए पिछले, और इसमें मैं थोड़ा क्रेडिट मनमोहन सिंह सरकार को भी दूंगा और बहुत क्रेडिट Modi Sarkar को भी दूंगा। किस तरह धीरे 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 करके जो नक्सल के जोन्स थे वो स्क्वीज आउट करे गए हैं। ये लॉन्ग टर्म इंडियन प्रोसेस है और नक्सलवादी हमलों को धीरे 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 करके इंटरनल सिक्योरिटी का जो सबसे बड़ा Threat है, आर्म्ड नक्सलाइट्स, उनको किया गया। एक अभी टेक्निकल ग्राउंड्स पे माओइस्ट जी साई बाबा, माओइस्ट जो फिजिकली अनफॉर्चुनेटली हैंडीकैप्ड है।
उसको हाई कोर्ट ऑफ बॉम्बे ने एक्विटल दे दिया था टेक्निकल ग्राउंड्स पे। सुप्रीम कोर्ट ने सैटरडे की सुनवाई में उसको सस्पेंड कर दिया। वो जेल में ही है, वो जेल में ही रहेगा। पर अब ये सोचिए, ऐसे ही जो ये एड निकलती है, जजेस को जब टारगेट करती है, वो इंटिमिडेशन भी है, प्रेशर भी है, क्योंकि इस एक्ट में बहुत पावर्स हैं, बहुत पावर्स हैं। मैं आऊंगा, सिर्फ वीजा की बात नहीं है, बहुत पावर्स हैं इस एक्ट के अंदर। सिटिंग Supreme Court Judges को टारगेट कर रहे हैं, क्यों? हमारी जुडिशरी इतनी पावरफुल है, इतनी इंडिपेंडेंट है, इतनी स्ट्रांग है, वो कतई प्रेशर में नहीं आएगी। साजिश देखिए, अटेम्प्ट देखिए, कोशिश देखिए, कोशिश देखिए कितनी भयानक है। एनीवेज, आगे आता हूँ। और फॉरेन पॉलिसी पे तो मैंने आपको बहुत वीडियोस दिखाई हैं। जयशंकर जी बहुत क्लियरली बोल रहे हैं, पर वो बोल क्या रहे हैं? वो सरकार की भाषा बोल रहे हैं, वो Modi Sarkar के फैसलों को बहुत अच्छे वे में समझा रहे हैं, लोगों तक पहुंचा रहे हैं। डिसीजन तो obviously it's from the prime minister's office, किसी भी देश में यही होता है। He is very good in explaining it. उन्होंने एक्सप्लेन किया कि हम ऑयल क्यों रशिया से ले रहे हैं। फिर आपको क्या लगता है यूरोप कुछ हुआ? नहीं हुआ। एडजस्ट किया यूरोप ने। क्यों एडजस्ट किया? यूएस का अंडर सेक्रेटरी या डिप्टी सेक्रेटरी आया था इंडिया में, धमका के गया था अप्रैल में कि कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। याद है ना, दिलीप सिंह दुलीप सिंह करके कोई था, वो भी शायद इंडियन ओरिजिन का ही था, धमका के गया था इंडिया में कि कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। उसके बाद प्रेसिडेंट बाइडेन ने अपने आप बोला और यूएस ने अपने आप बोला कि इंडिया से हम वर्ल्ड में हमारे क्लोजेस्ट रिश्ते रखेंगे। क्यों? इंडिया से प्यार हो गया? नहीं, आप इकोनॉमिक पावर हैं, आपके पास इकोनॉमी ग्रो कर रही है, आप स्टार्टअप्स में, पता है आपको एक रियलिटी, इंडियन ओरिजिन के लोग नंबर वन है फॉरेनर्स के अंदर, यूएस के स्टार्टअप्स के अंदर, यूएस के अंदर। यहाँ की बात अलग है, यूएस के अंदर ही बोल रहा हूँ। और यहाँ पे भी स्टार्टअप कितना ग्रो कर रहा है। और टेक्नोलॉजी की एक ब्यूटी है, जिसकी टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूशन ठीक हो जाए वो वर्ल्ड चेंज करता है। यूपीआई जो डिजिटल पेमेंट्स है इंडिया में, जिस स्पीड पे आप डिजिटल पेमेंट्स कर रहे हैं ना इंडिया में, चिदम्बरम ने मजाक उड़ाया था, अरे एक सब्जी वाला क्या डिजिटल पेमेंट लेगा, आज आप देखिए, मुझे कई बार लगता है कि मुझे कितना इम्प्रूव करना है, मुझे मैं बहुत इन चीज़ों में एक इंडिविजुअल की बात कर रहा हूँ, इतनी रैपिड टेक्नोलॉजी चेंज आई है कि I as a individual in the peak of my working life feel कि अरे यार ये भी सीखो, ये भी सीखो, ये भी सीखो। और ये इंडिया चेंजेस ला रहा है। कैशलेस ट्रांजैक्शंस, फास्ट ट्रांजैक्शन, एक सेकंड में ट्रांजैक्शन, जो ग्लोब नहीं कर पाया। आपको क्या लगता है उनको दिक्कत नहीं हो रही? आपने कोविड कार्ड्स देखे थे यूएस के किस तरह थे और इंडिया के किस तरह डिजिटल थे? कौन है फर्स्ट वर्ल्ड इकोनॉमी? वो जो नॉलेज इकोनॉमी होगी, जो इंफॉर्मेशन इकोनॉमी होगी। चैलेंज वहां पे और इंडिया वहां पे बहुत अच्छा कर रहा है। अब ये सब तो आपने इंडिया की ग्रोथ की बातें समझ ली। अब ये ग्रोथ से प्रॉब्लम की बातें समझिए और चुनौतियों की बातें समझिए, तो आपको पूरा कॉन्टेक्स्ट में चीजें समझ आएगा। और समझिए भारत सरकार किस किस लेवल पे इसको सॉर्ट आउट कर रही है, इससे जूझ रही है, इससे लड़ रही है। ये आपको समझना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। एक पहले आपको मैं स्पेन की फोटो दे, स्पेन बहुत पीछे हमसे, फोटो देखिए उनके अखबार की, बहुत जरूरी है ये फोटो देखनी। इंडिया की इकोनॉमी वो बढ़ते हुए दिखा रहे हैं, देखा आपने? और साथ ही साथ वो दिखा रहे हैं एक स्नेक चार्मर है, जैसे इंडिया की इकोनॉमी एक सांप है जो बाहर निकल के ग्रो कर रही है। अब इसको दोनों पहलुओं से समझिएगा। इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही है, ये तो आंकड़ा है, इसको आप कैसे छुपा सकते हैं? बट पेजोरेटिव, गंदी तरह दिखाना कि भारत एक लैंड ऑफ स्नेक चार्मर्स था। ये जो एटीन सेंचुरी से इन्होंने प्रोपेगेंडा चलाया, जब लोग जंगल में रहते थे तो हमारे मंदिर उस तरह के थे, एक एक मंदिर, एक एक मंदिर जितना पूरे के पूरे शहर नहीं थे इनके। उस संस्कृति को ये लैंड ऑफ स्नेक चार्मर्स बोलते थे। जैसे आदिवासी लोग हैं, आदिवासी लोग भी भारत की एक शक्ति हैं, बट ये जिस तरह भारत को दिखाते थे वो उस तरह दिखाते थे कि आपके पास ना टेक्नोलॉजी है, ना पैसा है, ना आपके पास कंस्ट्रक्शन करने की क्षमता है, ना आपके पास ग्रोथ की क्षमता है। आपको पता है एक word, Hindu rate of growth, जब आपकी दो परसेंट एक परसेंट इकोनॉमी थी तो उसको हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ बोलते थे। क्यों भाई? कम्युनिस्ट पॉलिसीज हैं, लेफ्टिस्ट पॉलिसीज हैं, उसको लेफ्टिस्ट रेट ऑफ ग्रोथ क्यों नहीं बोला गया? कम्युनिस्ट रेट ऑफ ग्रोथ क्यों नहीं बोला गया? सोशलिस्ट रेट ऑफ ग्रोथ क्यों नहीं बोला गया? Indira Gandhi rate of growth क्यों नहीं बोला गया? नेहरू रेट ऑफ ग्रोथ क्यों नहीं बोला गया? हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ बोलते थे। जब से इकोनॉमी ठीक हुई है 91 के बाद से, उसको ठीक हुए भी अब 30 साल हो गए हैं, अब तो नहीं बोलते Hindu rate of growth. Hindu rate of growth will make you the fifth largest economy in the world, अब तो नहीं बोलते। जब खराब है तो हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ, अब अच्छी है तो वर्ड ही चेंज हो गया। अब एक बार ये हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ, जो भी यंगस्टर्स हैं प्लीज गूगल कीजिएगा, 20-25 साल हमारी इकोनॉमी सिर्फ हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ से डिस्क्राइब की जाती थी कि हिंदू स्लो है, हिंदू सुस्त है, हिंदू की ग्रोथ पॉसिबल नहीं है, हिंदू ने बेड़ा गर्क करना है, इसलिए इकोनॉमी ऐसी, इसलिए इकोनॉमी ऐसी। अब जब तेज है तो ये शब्द नहीं सुना होगा किसी ने, हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ नहीं सुना होगा। कितनी अजीब बात है। एक्चुअली में हिंदुत्व और हिंदू कॉन्शियस का जो री इमरजेंस हुआ है पॉलिटिकली, देश के तो कतरे कतरे में हमेशा ही रहा है, पर पॉलिटिकली जो री इमरजेंस हुआ है उसको अगर इकोनॉमी से लिंक करो तो 89 में राम जन्मभूमि शुरू, शुरू किया, 89 में जब वो पूरा मुलायम सिंह यादव वाला आपको पता ही है, और जो राम जन्मभूमि मूवमेंट है लेट एटीज वाली, और 91 के बाद तो वो पीक पे आई। तो वैसे तो अगर आप देखो तो उसके साथ जोड़ना चाहिए, बट मैं विषय से थोड़ा डिफरेंट जा रहा हूँ क्योंकि एक पैशनेट सब्जेक्ट है। बट अब ये फोटो देख के समझिए, आप डाटा डिनाई नहीं कर सकते, पर आप लैंड ऑफ स्नेक चार्मर्स दिखाते हैं। ये है एजेंडास। अब जो ये लैंड ऑफ स्नेक चार्मर्स दिखाते हैं आप, तो आप कई तरह से इसको नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि इकोनॉमी तो ग्रो कर रही है। अब तीसरी पे आ जाइए, जो पूरी तेल नीति है, मैं उस पर कोई समय नहीं लगाऊंगा, मेरी बहुत वीडियोस बनी हुई हैं, आप गूगल कर सकते हैं, जयशंकर और Ishkaran Singh Bhandari नाम से डालिएगा, बहुत वीडियोस मिल जाएंगी कि हम किस तरह तेल ले रहे हैं, किस तरह हमने प्रेशर रेजिस्ट किया है। तो ये सब के बाद ये आता है newyorktimes के आर्टिकल्स, washingtonpost के आर्टिकल्स, Wall Street Journal के आर्टिकल्स। और कोई अगर बोलता है कि इनका फर्क नहीं पड़ता तो वो गलत है। फैक्ट और रियलिटी को फेस ऑन देखिए, ये अपनी तरफ से एक माहौल बना रहे हैं भारत के खिलाफ। उस माहौल में मुझे एक बड़ी अजीब बात लगी, मैं इसको एड्रेस करना चाहता हूँ। World hunger index, world hunger index में भारत से ऊपर दिखाया श्रीलंका को, पाकिस्तान को। शक्तियां देखिए, श्रीलंका बहुत बुरे समय से जा रहा है, हमारा नेबर है, और हमने उसको फूड अन्न भेजा है।
मुझे ये शब्द बोलना नहीं चाहिए क्योंकि ये हेल्प होती है, बट अगर मैं ये शब्द बोलूं, भारत ने श्रीलंका को खाने का दान दिया है, तो गलत शब्द नहीं होगा, या हेल्प करी है। हम जिसको खाने की हेल्प कर रहे हैं उसको हमारे से ऊपर दिखा रहे हैं। तो आंकड़े आप देखिए कितने इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये सारे आंकड़े फैक्चुअल नहीं है। जीडीपी कैलकुलेबल है, फूड हंगर इंडेक्स 2000 बंदों का सैंपल पे है। तो गेम कहाँ खेली जाती है? एक है एग्जैक्ट मैथ्स और एक है फीलिंग्स वाला मैथ्स, बड़ा वोक मैथ्स, फीलिंग्स वाला। फीलिंग्स वाले मैथ्स में आप गेम खेल सकते हैं। भारत का कितना फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, इस पे कोई गेम नहीं हो सकता ना, 500 बिलियन प्लस है, उस पर कोई गेम नहीं हो सकता। मैथ्स है, आपके बैंक में है। आपका जीडीपी कितना है, पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी कैलकुलेशंस है, हार्ड कैलकुलेशंस है। आपकी हैप्पीनेस इंडेक्स क्या है, ये एक बड़ा वो कॉन्सेप्ट है, कुछ भी पेल दो वो पेला जा रहा है। तो अब जो ये मैग्निट्स्की एक्ट है, जिसका ये चाह रहे हैं कि भारत के अंदर दो Supreme Court Judges हेमंत गुप्ता और V Subramanian, ED director Sanjay Kumar Mishra, solicitor general Tushar Mehta, additional solicitor general वकील हो गए सारे N Venkataraman, Antrix Corp managing director Rakesh Sasibhushan as Modi's Magnitsky 11। ये मैग्निट्स्की 11 एक लॉ है जो यूएस लेके आया था रशिया के खिलाफ, क्योंकि रशिया में एक टैक्स लॉयर की प्रिजन में डेथ हो गई थी। कहा जाता है कि उसको बहुत इल ट्रीट किया गया, टॉर्चर किया गया, मेडिकल ट्रीटमेंट नहीं दिया गया, जो भी किया गया, ये दावा किया गया। रशिया ने डिफरेंट दावा किया कि ऐसा कुछ नहीं किया। एनीवेज, उसके बाद ये लॉ पास हुआ जिसके अंदर आप एसेट्स फ्रीज कर सकते हैं, प्रॉपर्टीज फ्रीज कर सकते हैं ग्लोबली उन लोगों की जिनका नाम आप इस लिस्ट में डालते हैं। आप एसेट्स प्रॉपर्टीज कर सकते हैं फ्रीज, आप बैंकिंग सिस्टम का एक्सेस डिनाई कर सकते हैं, आप वीजा डिनाई कर सकते हैं। तो टारगेटिंग किया गया। अब मैं आपसे पूछता हूं, मैं आपसे पूछता हूं, ये जो कैंपेन है, ये टुंकू वरदराजन ट्वीट करता है एक दिन, छोड़ दीजिए उसकी भी ट्वीट को, नहीं भी करता ट्वीट, जिन लोगों ने ये लाए हैं, पता है कौन है लोग, पता है कौन है? वो आदमी है जिसके अगेंस्ट सुप्रीम कोर्ट ने कहा वो करप्शन में इन्वॉल्व है, जिसके अगेंस्ट भारत, क्योंकि वो करप्शन करके भागा हुआ है, फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर है, उसके पीछे भारत सरकार एक्शन ले रही है, तो वो अपने मीडिया में बंधुओं से लेके इकोसिस्टम के बंधुओं से लेके ये कैंपेन शुरू कर रहा है। देखिए, भारत में जो करप्शन करके भागा है, भारत सरकार करप्शन को ना करे, ईडी करप्शन को प्रोसिक्यूट ना करे, सुप्रीम कोर्ट करप्शन पे एक्शन ना ले, पर लेंगे तो ये देखिए किस तरह का एक इंटरनेशनल गेम खेलते हैं और किस समय खेलते हैं। उस समय जब finance minister is in Washington. और उसके बाद गेम का सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट समझिए, समिट्स होते हैं, कॉन्फ्रेंसेस होती हैं। आपको पता है यूएस में जैसे जयशंकर जी की मैंने दिखाई, वैसे ही फाइनेंस मिनिस्टर की भी हो रही हैं। तो जिन्होंने ये एड निकाली उनके फ्रेंडली मीडिया वाले ट्वीट करके बता रहे हैं कि हम फाइनेंस मिनिस्टर से ये सवाल पूछना चाहते हैं कॉन्फ्रेंस के अंदर, और हमें पूछने नहीं दिया जा रहा। तो यूएस एक सिस्टमैटिक वे में तो हेल्प कर रहा है अभी अभी, पर ये लॉबी देखिए कैसे चल रही है। पहले ये एड निकालो फुल पेज, उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में फाइनेंस मिनिस्टर से ये मोटिवेटेड सवाल पूछो। और जिस बंदे ने ये ट्वीट किया है वो उस कॉन्फ्रेंस में था, जॉर्ज लैंड्रिथ। वो कह रहा है, yesterday I attended India's economic prospects and role in the world economy, but was not called upon to ask finance minister the following questions about the effect of our Magnitsky petition has on the investment climate. तो वो साथ-साथ क्या कर रहे हैं, यूएस की फ्रंट पेजेस में, बड़े-बड़े पेजेस में ऐड निकाल रहे हैं, फुल पेजेस में, कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट खराब है, इन लोगों को पनिश किया जाए, इन लोगों को जेल भेजा जाए, इन लोगों के एसेट्स फ्रीज किए जाए, इन लोगों के बच्चे, इन लोगों के परिवार यहाँ पे आ ना पाए, पढ़ ना पाए, एक्सेस ना कर पाए। कितना प्रोपागेंडा है, कितना प्रोपागेंडा है। आप बच्चे की फीस कैसे भरेंगे? किसी का बच्चा अगर वहाँ यूनिवर्सिटी पढ़ रहा हो, अगर आप बैंकिंग सिस्टम से एक्सेस हटा देंगे ना, वो सिंपल सा सवाल पूछ रहा हूँ, देखिए परिणाम कितने दूर तक जाते हैं। बहुत लोग यूएस में पढ़ने जाते हैं, रियलिटी है। आपके बच्चे वहां पढ़ रहे हो, जान के प्रेशर क्रिएट किया जाए कि आप उसकी फीस कैसे भरेंगे, आपको बैंकिंग सिस्टम का एक्सेस ही रोक दिया जाएगा। समझे? एक छोटी सी बात बता रहा हूं, पर ये छोटी बात कितना बड़ा प्रेशर बन जाए किसी भी व्यक्ति के लिए। बच्चा दो साल पढ़ चुका हो, दो साल की पढ़ाई बची हो, एक साल पढ़ चुका हो, पढ़ाई बची हो, तो इंटिमिडेशन, स्केयर टैक्टिक्स और targeting of individuals, not the government. क्या चाहते हैं कि ईडी अपना काम ना करे? जजेस तो पावरफुल है, इंडिपेंडेंट है, बट आपकी कोशिश क्या हो रही है, उनके ऊपर किस तरह का प्रेशर बनाने की कोशिश कर रहे हैं। ये बातें सारी पर्दे के पीछे छुपी होती हैं।
ये किस तरह पर्दे के पीछे छुपी हुई बातें होती हैं, यही हमें यूट्यूब पे डिस्कस करनी होती है कि हमें समझना पड़ता है। जॉर्ज सोरोस लोग बहुत नाम ले रहे हैं, जॉर्ज सोरोस, जॉर्ज सोरोस, हाँ जॉर्ज सोरोस तो है ही है एक बड़ा प्लेयर। तो बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं जो मिल जाते हैं, क्योंकि अब रीजंस बहुत हैं। मैंने आपको चारों रीजंस बताए, इकोनॉमी, डिफेंस, फॉरेन पॉलिसी और इंटरनल सिक्योरिटी। तो ये रीजन से आपके अगेंस्ट जो है वो जुड़ रहे हैं। बट रियलिटी क्या है? आप अगर इस बात पे प्रोग्रेस और ग्रोथ के चलते रहेंगे, जो Modi Sarkar चल रही है, आप अपनी इंडिपेंडेंट पॉलिसी रखेंगे, तो जैसे प्रेसिडेंट बाइडेन को, जैसे यूएस एडमिनिस्ट्रेशन को कहना पड़ गया कि भारत से हमें डीप रिश्ते रखने हैं, और ये ट्रांजिशन का एक फेज़ है क्योंकि आप ग्रो कर रहे हैं, आप 10 से 8 पे आए, 8 से 7 पे आए, 7 से, और पता है आपको ऊपर में एकदम नैरो नैरो होता रहता है, 10 से 7, 7 से 6, 6 से 5, जब आप 3 पे आएंगे बहुत रेजिस्टेंस चलता रहेगा, तो उसके बाद लोग एडजस्टमेंट करेंगे, उसके बाद लोग एडजस्टमेंट करेंगे। एक दो सवाल आपके ले लेता हूं मैं। Thanks for enlightening and bringing the truth and yes, हमें ये बातें करनी है क्योंकि हमें समझना पड़ेगा कि अभी आर्टिकल्स आएंगे, पैम्फलेट्स आएंगे, ह्यूमन राइट्स के कमीशंस बिठाए जाएंगे, ह्यूमन राइट्स के कमीशंस हमारे अगेंस्ट बोलेंगे, अ, हमारे अगेंस्ट प्रस्तुत करेंगे, तो वो सारी बातें तो आएंगी ही आएंगी। Why can't we have this kind of lobby? ये बहुत डीप क्वेश्चन है, एक डिफरेंट क्वेश्चन है। अ, और हमारा यस, ये जो लॉबी नेटवर्क है हमारा, जितना हमारा इंडियंस का टैलेंट पूल है, जितने हम लाइफ में अब्रॉड में अच्छी जगहों पे प्लेस्ड हैं और लोग अपने एसेट्स को यूज़ करते हैं, उस पे सिस्टमेटिकली काम नहीं। वो ग्रुप्स, वो अब हो रहा है, बहुत चेंज आया है 10 साल में। आप देखिए जो कम्युनिटीज़ हैं यूके में, वो बहुत चेंज लाई हैं, यूएस में पेट्रियाटिक कम्युनिटीज़ हैं, बहुत चेंज लाई हैं, बट प्रोसेस है, बहुत साल तो ये प्रोसेस शुरू ही नहीं हुआ था ना, अब वो धीरे धीरे प्रोसेस आ रहा है एंड आना ही पड़ेगा। हिंदू, मैं बोल तो रहा हूँ, आप गूगल कीजिए, आपको हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ नहीं मिलेगा, आप गूगल करिए, आपको एटीज़ में मिलेगा, सेवेंटीज़ में मिलेगा, नाइन्टीज़ में मिलेगा, 2000 के बाद ये टर्म ही खत्म हो जाएगा। जब तक खराब था हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ, जब अच्छा हो गया तो नहीं। एनीवेज, ये डिस्कशंस और ये महत्वपूर्ण मुद्दे करते रहेंगे। आज संडे था इसलिए लंबी बात करी, होप आपको अच्छी लगी। सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ये मैक्सिमम लोगों तक नॉलेज पहुंचनी चाहिए क्योंकि हम उस मीडियम में अब आ गए हैं जब हमें यूनाइटेड होके हैंडल करना पड़ेगा। भारत माता की जय।